Hello, my name is Vandana Saroj. इस वीडियो में मैं बात करूंगी share buy back के बारे में, कितने तरीके से आप बाय बैक में पार्टिसिपेट कर सकते हैं। फर्स्ट मैं आपको बताऊंगी, अगर आपके पास HDFC security का Demat अकाउंट है तो आप बाय बैक में कैसे पार्टिसिपेट कर सकते हैं, अपने शेयर कैसे डाल सकते हैं। दूसरा मैं बताऊंगी इसी में Zerodha का अगर आपके पास Demat अकाउंट है तो आप बाय बैक के लिए अपने शेयर्स कैसे डाल सकते हैं, बिड लगा सकते हैं। तीसरा मैं आपको बताऊंगी, अगर आपके पास फिजिकल शेयर है, मतलब पेपर की फॉर्म में शेयर है, तो आप कैसे पार्टिसिपेट कर सकते हैं बाय बैक के अंदर। इसके अलावा एक ऐसी Website जिसपे ज़्यादातर कंपनीज के बाय बैक के ऑफर आपको मिलेंगे और आप अप्लाई कर सकते हैं।
ये है HDFC security का प्लेटफॉर्म। जब आप HDFC security के अंदर लॉगिन करेंगे Demat अकाउंट पे, तो इक्विटी जो है, इक्विटी के अंदर राइट साइड में बाय बैक के अंडर डैशबोर्ड है। डैशबोर्ड पे आप क्लिक करेंगे तो ये आपके सामने आ गया है पेज जिसपे आप बाय बैक कर सकते हैं। यहाँ पे आप देखिए सारी डिटेल्स आपको दी गई है। यहाँ पे है ऑफर टाइप, ये बाय बैक है या डी लिस्टिंग है, कब ऑफर शुरू हो रहा है, कब ऑफर एंड हो रहा है। जैसे TCS का मैं एग्जांपल लूँ तो 9 मार्च को ये शुरू हुआ था, 9 मार्च से लेके 23 मार्च को एंड हो रहा है। तो 9 मार्च से 23 मार्च के बीच में आप कभी भी पार्टिसिपेट कर सकते हैं इसमें। इसके अलावा कितना आपको प्राइस दे रहे हैं एक शेयर का, वो है चार हजार पाँच सौ रुपये TCS का। इसके बाद सेटलमेंट डेट क्या है, मतलब 31 मार्च तक ये सेटल हो जाएगा, तो 1 अप्रैल तक आपको पता चल जाएगा मैक्सिमम कि कितने शेयर आपके बाय बैक में एक्सेप्ट हुए हैं, और जिसको हम एक्सेप्टेंस रेशियो बोलते हैं। और रिकॉर्ड डेट कि भाई इस तारीख को आपके Demat अकाउंट में TCS company के शेयर होने चाहिए, वही एलिजिबल है बाय बैक ऑफर के लिए। और कट ऑफ डेट वही है जो लास्ट डेट है जब तक आप बाय बैक के लिए अप्लाई कर सकते हैं। और ये है आपका अप्लाई का ऑप्शन। तो यहाँ पे अगर आप जाएंगे अप्लाई में तो उसके बाद आपके सामने आ गया ये पेज। तो यहाँ राइट साइड में सारी डिटेल्स दी गई हैं TCS की। इसके अलावा जो लेफ्ट साइड है, देखिए जितने भी रिकॉर्ड डेट वाले दिन आपके पास Demat में शेयर थे उस कंपनी के, वो सब आप यहाँ पे डाल सकते हैं। उससे कम भी आप डाल सकते हैं जितना चाहें। अगर आप ज़्यादा डाल देते हैं, जितने शेयर थे आपके Demat अकाउंट में उस कंपनी के, उससे ज़्यादा डाल देते हैं, तो हो सकता है आपका जो बिड है या ये जो बाय बैक के लिए आप ऑर्डर प्लेस करते हैं ये आपका रिजेक्ट हो जाए। तो इसलिए उतने ही शेयर डालें मैक्सिमम जितने उस रिकॉर्ड डेट वाले दिन आपके Demat में थे, वो आप अपनी Demat की स्टेटमेंट से चेक कर सकते हो। उसके बाद मैंने किया है सबमिट, यहाँ पे ओके, ओके के बाद I agree, उसके बाद देखिए यहाँ पे होल्ड, उसके बाद ओके। तो ये देखिए ऑर्डर आपका दिखा रहा है। अगर आपको मॉडिफाई करना है तो आप यहाँ से इसको चेंज भी कर सकते हैं। ये आप देखिए डैशबोर्ड में जब आप आएंगे बाय बुक में, फिर ऑर्डर बुक खोलना है, उसके बाद आपको ये ऑप्शन दिखेगा और यहाँ से आप मॉडिफाई इसको कर सकते हैं एंड डेट से पहले पहले। अब मैं आपको दिखाती हूँ अगर आपके पास Zerodha का Demat अकाउंट है तो उसमें आप बाय बैक में हिस्सा कैसे ले सकते हैं। अगर आपके पास Zerodha का Demat अकाउंट नहीं है तो इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक है, उस पर क्लिक करके घर बैठे आप मिनटों में खोल सकते हैं। तो फर्स्ट आप गूगल में डालेंगे कंसोल Zerodha, उसके बाद आपका लॉगिन आईडी, पासवर्ड वगैरह आपको डालना है, सिक्स डिजिट का पासवर्ड आपको डालना है और उसके बाद आपके पास आ जाएगा प्लेटफॉर्म Zerodha का। तो यहाँ पे आप जाएंगे सबसे पहले पोर्टफोलियो में, पोर्टफोलियो के अंदर कॉर्पोरेट एक्शन में आप जाएंगे, उसके अंदर आपके सामने आएगा बाय बैक। उसके बाद यहाँ पे दिखाया कि आपने अभी तक कोई भी बिड नहीं लगाई है। अगर आपको बिड लगानी है तो यहाँ से देखिए ऑप्शन पे क्लिक करेंगे, यहाँ पे प्लेस ऑर्डर, तो यहाँ पे करेंगे आप जितने भी क्वांटिटी बिड के लिए आपने लगानी है। तो एक शेयर का प्राइस दे रहे हैं चार हजार पांच सौ रुपए, तो जितनी भी क्वांटिटी जो आपके Demat अकाउंट में थी रिकॉर्ड डेट पे मैक्सिमम उतनी ही आप डालें, अदरवाइज आपका ऑर्डर रिजेक्ट हो जाएगा। तो यहाँ पे आप लिखें कितनी आप डालना चाहते हैं, आप कम भी डाल सकते हैं, अगर आपके पास बीस थी तो आप पांच भी डाल सकते हैं, दस भी डाल सकते हैं। तो जितने शेयर आपने लिखने हैं वो आप लिखें, उसके बाद आप इसको कर दें सबमिट। आप चाहें तो बाद में इसको चेंज भी कर सकते हैं, मॉडिफाई कर सकते हैं, लेकिन लास्ट डेट जो है उससे पहले पहले आप इसको मॉडिफाई भी कर सकते हैं। उसके बाद आप करेंगे सबमिट। Zerodha में मेरा एक भी टीसीएस का शेयर नहीं है तो इसलिए मैं इसको एंड तक आपको नहीं दिखा सकती, लेकिन आपको इसी तरीके से बाय बैक में पार्टिसिपेट करना है अगर आपके पास Zerodha का Demat अकाउंट है। अब ये एक Website है लिंक इन टाइम, इस पे भी ज्यादातर जो कंपनीज के बाय बैक हैं वो आप देख सकते हो और अप्लाई कर सकते हो। जैसे कि यहाँ जाएंगे आप इन्वेस्टर सर्विसेज के अंदर, उसके बाद जाएंगे ऑफर्स, उसके बाद जाएंगे बाय बैक के। अब जो टीसीएस है उसका भी आप बाय बैक यहाँ पे देख सकते हो। उसके बाद आपका जो Demat account number, DPID, client ID डाल सकते हो, या फिर फिजिकल में अगर आप जाएंगे तो फोलियो नंबर डाल सकते हो जो कि फिजिकल शेयर के ऊपर लिखा होता है, या पैन नंबर अपना डाल सकते हो। किसी भी तरीके से आप इसके लिए अप्लाई कर सकते हो। यहाँ पे ईमेल आईडी भी दिया अगर कोई हेल्प चाहिए है तो। अब बात करते हैं अगर आपके पास फिजिकल फॉर्म में शेयर हैं, मतलब पेपर की फॉर्म में शेयर हैं और आप बाय बैक में हिस्सा लेना चाहते हैं, उनको सेल करना चाहते हैं, तो उस केस में क्या, तो जैसे कि टीसीएस कंपनी है, इनका अपना ये टेंडर फॉर्म है, तो जब भी टेंडर ऑफर के अंदर, जो कि ज़्यादातर जो कंपनीज बाय बैक ऑफर निकालती है वो टेंडर ऑफर के अंदर ही निकालती है, तो टेंडर ऑफर के अंदर ही टेंडर फॉर्म होता है एक, ये सिर्फ फिजिकल शेयर्स के लिए होता है, फिजिकल फॉर्म में जो शेयर्स हैं, तो इसको बोलते हैं form of acceptance cum acknowledgement. तो यहाँ पे डेट दी हुई है सबसे ऊपर कि इतनी डेट से ओपन होगा बाय बैक और इतनी डेट को बंद हो जाएगा, तो इसके बीच में ही अब आपने ध्यान रखना है कि जो डेट को बंद हो जाएगा बाय बैक, कोशिश करें कि उसके एक दिन पहले तक ही आपका जो कुरियर है, डॉक्यूमेंट है, सारे फिजिकल शेयर है वो सब पहुंच जाए। अब आपको क्या-क्या भेजना होता है, भेजना होता है एक तो ये लेटर ही जो आप देख रहे हैं सामने, तो जो भी कंपनी बाय बैक निकालती है उसका ये लेटर होता ही होता है। ये सारी डिटेल्स आपको इसमें फिलअप करनी होती हैं जो कि आपको ध्यान से भरनी चाहिए। सारी चीजें आपके फिजिकल जो शेयर्स हैं उनके ऊपर लिखा होता है सब कुछ। ईमेल आईडी, फोन नंबर बिल्कुल ध्यान से भरें। इस तो यहाँ पे दिया है कि अगर आपके पास लेटर ऑफ ऑफर नहीं आया है कंपनी की तरफ से, तो आप एक प्लेन पेपर पे भी एप्लीकेशन लिख सकते हैं। तो जितने भी शेयर होल्डर हैं उन सबको उस पर साइन करना चाहिए, साइन करना होगा। उसका उनका नाम, एड्रेस, फोलियो नंबर, कितने शेयर्स हैं और साथ में इक्विटी शेयर के जो सर्टिफिकेट हैं, सर्टिफिकेट नंबर है, ओरिजिनल सर्टिफिकेट है। और देखिए ये सारी चीज़ें इन्होंने दी है, क्या क्या आपको उस पर अटैच करना होता है। लाइक पैन कार्ड है, शेयर ट्रांसफ़र फॉर्म है, यहाँ से लेके यहाँ तक हर फॉर्म में लिखा होता है क्या क्या रिक्वायरमेंट है। जो भी कंपनी का बायबैक निकलता है उनकी पूरी डिटेल होती है। ये सेबी की गाइडलाइंस हैं, तो आप उस फोन पे फोन कर सकते हो, नंबर पे, और ईमेल भी कर सकते हो, ताकि आपके डाउट्स फॉर्म भेजने से पहले आप क्रॉस चेक कर ले, उसके बाद ही सब भेजें बायबैक के लिए इनके ऑफिस में।
और अब आपकी बारी, ऐसी जानकारी आपको हमेशा मिलती रहे इसके लिए वीडियो के नीचे जाके रेड कलर के सब्सक्राइब पे क्लिक करें, उसके बाद जो घंटी का निशान आएगा उस पर क्लिक करके ऑल सेलेक्ट करें। यहाँ से वीडियो को लाइक करें, यहाँ से दूसरों के साथ शेयर करें। साथ में मेरी हैप्पी वीडियोस हमेशा आपको हैप्पी रखे, इसके लिए vandana saroj व्लॉग्स पे जाएं और यहाँ से चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस करें।